Hello guys this is Justi Faculty of English Welcome once again to our channel तो आज के हमारे इस वीडियो में हम सीखने जाने हैं Use of how many and how much मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था Use of as much as and as many as अगर आप लोगों को वीडियो नहीं देखा हैं तो उस वीडियो को लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आप उसको वहां से क्लिक करके देख सकते हैं तो आज हम सीखते हैं What is the difference between how many and how much There are three things which you guys need to notice सबसे पहली बात जो है हमारा अगर हम बात करते हैं how many की तो यह हमारा countable होता है जि हाँ, जब भी भी आप बात करते हैं कितने और उस कितने के बात चीज़े अगर आपके countable होती जैसे कितनी कुर्सियां, कितने लोग, कितने students तो यह साही चीज़ों को हम count कर सकते हैं तो उनके साथ हमारा लागी का how many तो पहला जो पॉइंट है हमारा इसके इंदर how many वह हमेशा आप countable चीज़ों की ही बात करेंगे दूसरा जब भी भी आप how many का इस्तमाल करेंगे तो उसके बात जो भी आपका noun या जो आपका subject हम इसको बोलते हैं वह हमेशा आपका plural लगेगा जैसे लोग या फिर दे का यूज हुआ चिल्रेंस का यूज हुआ इस तरीके से थर्ड जो most important बात है हमारी की how many के case में जो हमारी helping verb होगी जैसा कि आप सब लोगों पता है कि जो हमारी helping verb होती है वो total 13 होती है अगर हम बात करते हैं अगर आपके पास option नहीं है जैसे इस MR में आर हमारा plural है डू और डू में हमारा डू plural है वह और के अंदर हमारा अगर हमारे पास single helping verb यूज की जाएगी अब मात करते हैं हाउ मच का हाउ मच का भी मतलब होता है कितना लेकिन यह हाउ मच जब भी आपका इस्तमाल किया जाएगा तो उसके जो cases हैं पहला तो यह है कि वो सारी चीजे uncountable होंगे जिसको आप गिन नहीं सकते जैसे मैंने बोला कितना समय कितना पानी तो इन चीजों को हम मेजर नहीं कर सकते counting में वैसे तो इनको इनको इनकी unit होती है इनको measure करने के लेकिन इनको हम count नहीं कर सकते हैं दोसरा इसमें जितनी ही हमारी जो subjects होंगे हमारे जो noun होंगे हमारे उस सारे के सारे singular होंगे जो हम how much के बाद use करेंगे और इसमें हमारी helping भी हमेशा singular ही use होगी ठीक है इन दोनों ही cases में एक चीज़ दो similar है वो यह है कि sentences आपके हमेशा interrogative ही बनेगे क्योंकि आप किसी से कोई चीज़ पूछ रहे हैं and whenever you are asking anything from anybody that your sentence is always interrogative fine, आईए आप मैंसे कुछ examples ले लेते हैं जिसकी मदद से आप अच्छे समझ सकते हैं कि हमारा how much और how many का हम use कैसे कर सकते हैं so guys without any further delay let's take some example of how many and how much और उस examples के help से आपको समझ में भी आएगा कि कहां कहां हम आपने sentences में how many और how much का इस्तमाल करना चाहिए लेकिन उससे पहले मैं आपको एक formula बता देता हूं जिससे आपके सभी sentences को अच्छे तरीके से बना सकते हैं तो rule है मारा है आपर rule to make sentences of how many and how much सबसे पहले करना है how many or how much जैसे पोई एक लगाना है जैसे कि हम बात कर चुके हैं कि अगर countable होगा हमारा तो हमें how many लगाना है uncountable होगा तो हमें how much लगाना है उसके बाद जो भी आपका noun होगा वहापर आ जाएगा that only depends on your sentence last one आपको यहां पर object आ जाएगा अब कुछ example से हमारे यहां पर how many के जैसे हमारा how many people are watching this video यानि कितने लोग इस video को देग रहे हैं तो हमें से मही rule follow किया how many का हमने इस्तिमाल किया फिर हमें आप अपना noun जो है वो यूज किया हमने पीपल उसका है helping हमारी आ गई आगई आगा है मैं पहले ही आपको बता चुगा हूं कि जब भी हम how many का use करते हैं तो हमारा जो भी noun होगा यह जो भी हमारी helping work होगी वो हमेशा हमारा plural लगता है फिर इसके बार हमारा हम बहुत पर लगता अगया और हमारा ऑफिट आगे इस वीडियो नेक्स है हमारा हमारा है आप जो यूज इंग्लिश इन डेर यह नि आप कितनी बार एक दिन में इंग्लिश बोलते हो तो हमने फिर वही हम्मेनि इस्तमाल किया अपने नाउन उस कर लिया हमने अपनी है अपनी एल्पिंग्ड चीजह की बात करते हुए अपने संटेंस को बना रहे हैं अब हम मूफ करते हैं examples of how much अब how much के अंदर हम हमेशा क्या करेंगे uncomfortable सीजों की बात करेंगी तो how much does he earn यानि वो कितना कमाता है और पहले भी में आप बना चुका हूँ कि पैसे की बात जब भी हम करेंगे तो हमेशा हमें much का ही इस्तिमाल करना है अगला है हमारा how much milk does he drink मतलब वो कितना दूद पीता है अब नेक्स है हमारा how much will it cost to me यानि ये मुझे कितने का पढ़ेगा यानि मुझे इसके कितने पैसे देने पढ़ेगे तो हम फोलो करते जा रहे है हमने how much का पैसे यूज कर दिया अबना फिर जो भी हमारी noun है वो हमने नाउन आपको इस समझ में आगया होगा कि हमें how much uncountables के साथ लगाना है और how many हमें countables के साथ लगाना है अगर आपको ऐसे ही और भी examples सीखने हैं तो आप हमें commenter के examples अपने दे सकते हैं अगर उनमें कोई correction होगी तो आपको correction करके बता दिया जाएगा इस वीडियो में इतना ही थैंक ये सो मुच पर सब्सक्राइब आप चैनल और वाचिंग इस वीडियो इस जशी साइब आप दे लिए